स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज का ये वीडियो urdu grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का Part_4 है। इस, इसके पहले ऑलरेडी तीन क्लास हो चुका है, यानी कि तीन पार्ट अपलोड हो चुका है। पार्ट वन में हम लोग बीस क्वेश्चन किए थे, पार्ट टू में बीस क्वेश्चन और पार्ट थ्री में बीस क्वेश्चन, यानी कि ऑलरेडी हम लोग साठ क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। आज ये Part_4 है, यानी कि आज की इस वीडियो में भी हम लोग बीस क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं urdu grammar यानी कि urdu qawaid के। और ध्यान रहे, मैं आप लोग को पहले भी बता चुकी हूँ कि ये क्वेश्चन सिर्फ प्रैक्टिस के तौर पर नहीं है, ये V.V.I objective question है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और आप लोगों को पता ही है, जितना भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराती हूँ वो आप सभी लोगों के लिए इतना इंपॉर्टेंट होता है कि डायरेक्ट हूबहू क्वेश्चन फाइनल एग्जाम में लड़ता है। अब मैं खुद से तारीफ़ क्या करूं, आप लोग खुद जाकर urdu grammar के जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराए गए हैं प्रीवियस सेशन के, ठीक है, यानी कि पिछले वाले सेशन में जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया गया है urdu grammar का या फिर urdu grammar पढ़ाया गया है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट को देखें। पिछले सेशन के जितने भी स्टूडेंट हैं ना, भर भर के कमेंट किए हैं। आप लोगों को एहसास होगा कि urdu grammar का जितना भी इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव कराया जाता है या फिर जो कुछ भी पढ़ाया जाता है आप लोगों के लिए कितना महत्वपूर्ण होता है, ठीक है ना। तो ये आप लोग गलतफहमी में ना रहें कि ये सिर्फ प्रैक्टिस के तौर पर क्वेश्चन कराया जा रहा है, जी नहीं, ये प्रैक्टिस के तौर पर तो है और साथ साथ में V.V.I यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को फटाफट लाइक कर दें, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा आप लोग शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें, ठीक है ना। तो आज के इस इम्पॉर्टेंट वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी लोगों से बस इतना ही चाहती हूँ कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ठीक है ना। आप सभी लोग के लिए इतना बेहतरीन, इतना ज़बरदस्त कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है, तो इसके बदले में आप लोगों को और कुछ नहीं करना है, पैसा तो बिल्कुल भी पे नहीं करना है, फ़ी बिल्कुल भी आप लोगों से नहीं लिया जाता है, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो इसके बदले में आप सभी लोगों से यही चाहती हूँ कि आप लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करें और दूसरों से भी करवाएँ, ठीक है। तो चलिए आप सभी लोग एक्साइटेड हो जाइए और रेडी हो जाइए आज के इस वीडियो में बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने के लिए। देखते हैं कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाते हैं। ईमानदारी से सोच समझकर आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर अपने हिसाब से बताने की कोशिश कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में लिखना है वन का जो भी आपको ए बी सी डी लगता है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। वन का ए बी सी डी जो भी आपको लगे, दो टू का यानी कि दो का जो भी आपको लगे, मतलब अपने हिसाब से कमेंट बॉक्स में लिखना है। और फिर लास्ट में टोटल बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने के बाद आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है कि आप लोग अपने हिसाब से कितना क्वेश्चन सही कर पाएँ बीस में, ठीक है। So now without any further delay let's go to start.
ये क्वेश्चन नंबर 61 है, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग 60 क्वेश्चन कर चुके हैं ना, तो 61 से क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है कि यहाँ से जाओ में जाओ कौन सा फेल है, यानी कि बताना है कि ये एक सेंटेंस जो है यहाँ से जाओ, इस सेंटेंस में ये जो जाओ है ये कौन सा फेल है, यानी कि वर्ब है। ऑप्शन ए में है फेल माजी, बी में है फेल अमर, सी में है फेल नहीं और डी में है फेल मुस्तकबिल। तो ऑलरेडी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ कि जिस फ़ेल को, जिस काम को करने के लिए ऑर्डर दिया जाए, हुक्म दिया जाए कि मेरा, मेरे लिए एक गिलास पानी लाओ, मेरा गला दबाओ, मेरा पैर दबाओ, मेरा हाथ दबाओ, या फिर यहाँ जाओ वहाँ जाओ, ये करो वो करो, ठीक है। तो जिस फ़ेल को, जिस काम को करने के लिए ऑर्डर दिया जाए उस काम को हम लोग कहते हैं, उस तरह की क्रिया को कहते हैं फ़ेल अमर। यानी कि देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है फ़ेल अमर, option number B is the correct answer, ठीक है ना। जिस काम को करने के लिए ऑर्डर दिया जाता है उस तरह के काम को हम लोग कहते हैं फ़ेल अमर। अमर का मतलब समझिएगा हुक्म देना, ऑर्डर देना, ठीक है। तो जिस काम को करने के लिए ऑर्डर दिया जाए, हुक्म दिया जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तुम आते हो, इस जुमले में तुम कौन सा सेगा है। ऑलरेडी सेगा भी आप लोगों को पढ़ाया जा चुका है। तुम आते हो, तो यहाँ पर देखिए तुम सबसे पहले तो ये एक वाहिद लफ्ज़ है, और सेगा की बात की जाए तो ये सेगा जो है ना, तुम यानी कि हाजिर व्यक्ति है ना, तुम क्या है, हाजिर में आता है। तो यहाँ पर 62 का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। सबसे पहले तो तुम हाजिर है और वाहिद है, यानी कि तुम लोग नहीं है, जमा लफ्ज़ नहीं है, ये वाहिद लफ्ज़ है, ठीक है। तो वाहिद हाजिर ये कहलाएगा। Option number B is the correct answer, ठीक है। अगर आप लोग हर एक टॉपिक पढ़े होंगे तो आप लोगों को हर ये क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा, उसका आंसर भी आप लोग खुद से बता पा रहे होंगे। तो इसी वजह से मैं आप सभी लोगों से कह रही हूँ कि अगर आप लोगों ने Urdu Grammar को कंप्लीट नहीं किया है तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप लोग सबसे पहले Urdu Grammar को पढ़ लें और तब ये सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे तो आप लोगों को समझ में भी आएगा और प्रैक्टिस भी होगा और पता चलेगा कि किस किस टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63 कि खुदा तुम्हारी उम्र दराज करे, यह कैसा जुमला है। ऑप्शन ए में है खबरिया, बी में है इसम, ये देखिए यहाँ पर थोड़ा गलत टाइप हो गया है। ऑप्शन ए में है खबरिया और बी में रहेगा यहाँ पर इसमिया नहीं रहेगा, इंशाइया रहेगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इंशाइया हो जाएगा, इंशाइया। ऑप्शन नंबर बी में है इंशाइया, सी में है फेलिया और डी में है दुआइया। तो खुदा तुम्हारी उम्र दराज करे, ये जो सेंटेंस है यानी कि जुमला है, इससे क्या पता चल रहा है? इससे पता चल रहा है कि इस सेंटेंस को बोलकर दुआ दी जा रही है, यानी कि ये जो सेंटेंस है, ये जो जुमला है, ये एक दुआइया जुमला है जिसमें दुआ दी जा रही है कि खुदा तुम्हारी उम्र दराज करे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि खार का हमसूत लफ्ज़ कौन है, यानी कि खार ये जो लफ्ज़ है इसका एक जैसा प्रोनाउंस होने वाला लफ्ज़ कौन सा है। तो देखिए ऑप्शन ए में है ख़ास और बी में है खार, यानी कि option number B is the correct answer. खार ही के जैसा प्रोनाउंस हो रहा है ना, ख्वार, मतलब इसमें इसमें वाव है, खार और ख्वा, खार और खार दोनों को ये क्या पढ़ा जाएगा, दोनों को खार ही पढ़ा जाएगा, इसको भी खार पढ़ा जाएगा और इसको भी खार पढ़ा जाएगा, बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि इसमें वाव है, वाव को पढ़ा नहीं जा रहा है। तो हमसूत लफ्ज़ ये कहलाएगा, एक दूसरे के हमसूत लफ्ज़ यानी कि एक जैसे प्रोनाउंस होने वाले लफ्ज़। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 65 कि अलिफ ममदूदा ज़ेल के किस लफ्ज़ में है। ऑप्शन ए में है शहाब, बी में है अहमद, सी में है आदाब और डी में है बुशरा। तो 65 का ऑब्वियसली बात है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि जिस अलिफ को खींच कर पढ़ा जाता है उस तरह की अलिफ को कहते हैं अलिफ ममदूदा। तो आदम इस अलिफ, या फिर आप सिंपली पहचानने का, अलिफ ममदूदा पहचानने का ट्रिक है कि जिस अलिफ के ऊपर मत दिखाई दे उस तरह के अलिफ को कह देना है अलिफ ममदूदा। तो देखिए अलिफ के ऊपर मत दिखाई दे रहा है ना, तो इसको क्या कहेंगे, अलिफ ममदूदा। Option number C is the correct answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि जिस्म की ज़िद क्या होगी। जिस्म का अपोजिट वर्ड बनाना है तो जिस्म का अपोजिट वर्ड होता है रूह। कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है। जी हाँ, पुल्लिंग को बताना है कि कौन सा लफ्ज़ पुल्लिंग है, मुज़क्कर है। ऑप्शन ए में है जान, बी में है तनख्वाह, सी में है जंग और डी में है ख़ानदान। तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए, ज़रा आप लोग खुद से सोचें। मुझे तुम्हारी जान ले लेनी चाहिए, यानी कि जान जो है ना ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है, स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, तो ये होगा नहीं, ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। क्या तुम्हें तनख्वाह मिल गई, यानी कि तनख्वाह मिल गई, मिल गया नहीं, मिल गई, यानी कि तनख्वाह ये लफ्ज़ भी मुअन्नस लफ्ज़ है, यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है, तो ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर पुल्लिंग लफ्ज़ बताना है। जंग, जंग में ज, मुझे तुमसे जंग लड़नी चाहिए, ठीक है, लड़नी चाहिए या फिर जंग हुई, इस तरह से होता है। तो जंग ये जो लफ्ज़ है ना ये भी मुअन्नस लफ्ज़ है, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा। ख़ानदान ये जो लफ्ज़ है ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है, यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ है, तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ख़ानदान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज़ैल में इसमें आला की निशानदही कीजिए। ऑप्शन ए में है खुरपी, बी में है पटना, सी में है पानी और डी में है घर। इसमें आला किसे कहते हैं? जिस लफ्ज़ से औजार या फिर हथियार का होना पता चले उसे हम लोग इसमें आला कहते हैं। तो खुरपी, देखिए ये एक औजार का नाम है, तो option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि urdu qawaid के कितने हिस्से हैं। आप लोग जानते हैं कि urdu qawaid के टोटल पाँच हिस्से हैं। Option number C is the correct answer. Next question है कि बनावट के लिहाज से इस्म की कितनी किस्में हैं।
और विजुअली बात आप जानते हैं, बनावट के लिहाज से इस्म की तीन किस्में हैं। Option number A is the correct answer. Question number seventy one की दर्ज ज़ैल में लाहका की निशानदही कीजिए। ऑप्शन ए में है चारागाह, बी में है बदनाम, सी में है बदनसीब और डी में है अनपढ़। लाहका जो लास्ट में जुड़े, ला से लाहका, ला से लास्ट, ट्रिक आप लोग को ऑलरेडी बताया जा चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लास्ट में जुड़े, तो देखिए कौन सा लफ्ज़ जो है वो लास्ट, कौन से लफ्ज़ के लास्ट में हुरूफ जुड़ा हुआ है, ये आपको देखना है। तो इस सवाल का सही जवाब देखिए क्या होगा। सबसे पहले पढ़ था और ये स्टार्टिंग में अन जुड़ा हुआ है तो ये तो होगा नहीं। नसीब था, स्टार्टिंग में बद जुड़ा हुआ है तो ये नहीं है, यानी कि ये दोनों साबका वाला लफ्ज़ है, ठीक है। उसके बाद से पहले नाम था और स्टार्टिंग में शुरू में बद जुड़ा हुआ है, यानी कि ये भी साबका वाला लफ्ज़ है। तो option number A is the correct answer. चरागाह जो होगा ना, ये है लाहका वाला लफ्ज़, ठीक है। तो option number A is the correct answer. अगला सवाल है कि तुम्हारी टोपी कहाँ है, यह किस तरह का जुमला है। ऑप्शन ए में है ख़बरिया, बी में है सवालिया, सी में है इंशाइया और डी में है बयानिया। तो ये तो डायरेक्ट दिख जा रहा है ना, तुम्हारी टोपी कहाँ है, यानी कि सवाल पूछा जा रहा है, ये एक सवालिया जुमला है। तो option number B is the correct answer. अगला सवाल है कि सफ़र का हम सौत लफ्ज़ क्या होगा, यानी कि सफ़र जैसा प्रोनाउंस होने वाला लफ्ज़। तो देखिए ऑप्शन ए में ही दे दिया गया है सफ़र, ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा करेक्ट आंसर। जाहिद कल पटना जाएगा, ये ज़माना की कौन सी किस्म है, यानी कि कौन सा टाइप है, टेंस का कौन सा टाइप। ऑप्शन ए में है माजी, बी में है हाल, सी में मुस्तकबिल और डी में है माजी तमन्नाई। तो ऑब्वियसली बात है जाहिद कल पटना जाएगा, यानी कि काम ये हुआ नहीं है, आने वाले समय में होगा, फ्यूचर में होगा, यानी कि मुस्तकबिल में होगा, यानी कि ये जो ज़माना है ये ज़माना मुस्तकबिल से रिलेटेड है। तो option number C is the correct answer, मुस्तकबिल लगा दीजिए धीरे से। अगला सवाल है कि दर्ज ज़ैल में इस्म मारफ़ा कौन है। इस्म मारफ़ा यानी कि प्रॉपर नाउन, ख़ास नाम को कहते हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ का ख़ास नाम क्यों ना हो। तो देखिए ऑप्शन ए में है महल, महल में तो कोई भी महल हो सकता है, यानी कि एक ख़ास नाम नहीं है, एक ख़ास महल का नाम नहीं लिया गया है, महल एक आम नाम है, तो ऑप्शन नंबर ए होगा नहीं। ऑप्शन बी में है किताब, किताब में एक स्पेशल किताब का भी नाम नहीं लिया गया है, तो किताब भी एक आम नाम है, ये भी नहीं होगा। सी में है पटना, तो जी हाँ पटना एक ख़ास नाम है शहर का, शहर एक आम नाम है जिसमें सभी शहर आ जाएंगे, लेकिन शहर में एक ख़ास नाम ले लिया गया है पटना, तो Patna is the proper noun, यानी कि यही है इस्म मारफ़ा। Option number C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में इस्म मुसग़ग़र कौन है। मुसग़ग़र का मतलब होता है छोटा किया हुआ, बाग और बागीचा, दोनों लफ्ज़ को देखिए।
लगता है ना बाग बाग बागीचा जो है ना बाग से छोटा है, यानी कि बागीचा लफ्ज़ से छोटापन ज़ाहिर हो रहा है और जिस लफ्ज़ से छोटापन ज़ाहिर हो उसे इस्म मुसग़्ग़र कहते हैं। तो option number C is the correct answer, बागीचा। नेक्स्ट क्वेश्चन की दर्ज ज़ैल में तखल्लुस की निशानदेही कीजिए। तखल्लुस बताना है कि कौन है, तो डायरेक्ट दिख जा रहा है गालिब, मिर्ज़ा असदुल्लाह का गालिब, मोस्ट फेमस शायर, इनका तखल्लुस कौन नहीं जानता है, गालिब है। तो option number C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? ऑप्शन ए में है किताब, बी में है दुकान, सी में है दोपहर और डी में है कलम। मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग लफ्ज़ को बताना है और यहाँ पर इस सवाल का सही जवाब होगा, आप लोग खुद सोचिए, किताब तो होगा नहीं क्योंकि हम लोग कहते हैं ये मेरी किताब है, मेरा किताब नहीं मेरी किताब, तो ये तो मुअन्नस है, तो ये तो होगा नहीं। बी भी नहीं होगा, दुकान खुल गई, खुल गया नहीं, दुकान खुल गई। दोपहर, दोपहर हो चुकी है हम लोग बोलते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा। Option number D is the correct answer. यह कलम मेरा है, ठीक है, कलम मेरा है यानी कि कलम एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है? ऑप्शन ऑप्शन ए में है काजल, बी में है दिमाग, सी में है तलवार और डी में है सैलाब। तो यहाँ पर इस सवाल का जवाब देना आप लोगों को थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा, मुअन्नस लफ्ज़ की पहचान करनी है और डायरेक्ट मैं आंसर ही आप लोगों को बता दे रही हूँ। सेवेंटी नाइन का option number C is the correct answer, तलवार। ठीक है, तलवार जो लफ्ज़ है ये एक मुअन्नस यानी कि स्त्रीलिंग लफ्ज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वक्त क्या है? ऑप्शन ए में है मुज़क्कर, बी में है मुअन्नस, सी में है फ़ेल और डी में है फ़ाइल। तो वक्त जो है ना ये एक मुज़क्कर लफ्ज़ है। वक्त बीत गया, हम लोग कहते हैं ना वक्त बीत गया, वक्त बीत गई थोड़ो ना, वक्त बीत गया यानी कि मुज़क्कर पुल्लिंग लफ्ज़ है ये।
तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टोटल 20 क्वेश्चन किए Urdu Grammar के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, यानी कि ऑलरेडी आज के इस वीडियो तक हम लोग 80 क्वेश्चन कर चुके हैं। अब हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो से स्टार्ट करेंगे इक्यासी नंबर क्वेश्चन से, तो आप लोग बिल्कुल रेडी हो जाइए और थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, वीडियो बहुत जल्द अपलोड होने वाला है। ठीक है, आज के इस वीडियो में जो कुछ भी समझाया गया अगर समझ में आया देन कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ साथ अगर किसी भी तरह का कोई भी डाउट है आज के इस वीडियो से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो नेक्स्ट वीडियो में मैं उस कन्फ्यूज़न को क्लियर कर दूँ। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।